Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो हम करते हैं narration solutions, WH questions, question number 2 और पार्ट जो है बी हमारा डब्ल्यू एच क्वेश्चंस का, जो कि हमारा पार्ट नंबर 1 रहेगा डब्ल्यू एच क्वेश्चन से रिलेटेड। क्वेश्चन नंबर 2 में ही दूसरा पार्ट है, बी पार्ट है, जो कि डब्ल्यू एच क्वेश्चन से रिलेटेड है। इससे पहले भी इंटरोगेटिव सेंटेंसेस थे, बट उनमें क्या था, उनमें सिर्फ यस नो वाले क्वेश्चंस थे। यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड्स वाले क्वेश्चंस हैं और ये हमारा पार्ट नंबर फर्स्ट रहेगा। टोटल इसके लिए दो पार्ट्स बनेंगे, जो कि फर्स्ट पार्ट आपके सामने है। तो चलिए बिना किसी देरी के, बिना ज़्यादा बातों के हम जो है अपना पार्ट स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए इसमें क्या है, सेम ही तरीका रहेगा, जनरल रूल्स को सभी चीज़ों को उसी तरीके से जो है हम करेंगे। तो देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन है, he said to me what is your name. तो हम यहाँ पे रहेंगे ही आस्क्ड मी। अब यहाँ पे दैट लिखते थे, उसकी जगह पे हम जो है अपना डब्ल्यू एच वर्ड लिखेंगे। तो ही आस्क्ड मी what, इसी के साथ जो है हमने इसको जोड़ना है। यहाँ पे ये डब्ल्यू एच वर्ड है रिपोर्टेड जो हमारा स्पीच है उसके लिए, बट हमारा यहाँ पे इस सेंटेंस के लिए जब हम इसको चेंज कर रहे हैं तब हमारा ये एक कनेक्टर का काम करता है। अब हमारा इसका इम्पेरेटिव बनाना पड़ता है, ये तो आपको पता ही है। योर जाएगा हमारे मी के पास, मी में तो हम जो है किसका पूछेंगे, what my name, name, यहाँ पे ये नेम है, नेम। अब इज का क्या हो जाएगा, वॉज, ठीक है, और इम्पेरेटिव सेंटेंस ये बन जाता है। नेक्स्ट जो हमारा सेंटेंस है, he said to me how are you. अब यहाँ पे ही आस्क्ड मी हाउ, अब यहाँ पे यू है, यू गया मी के पास, हाउ आई, और फिर ये आर है, आर वॉज आ जाएगा। वॉज वर के साथ जो है हम यूज़ करते हैं, तो आई को सिंगुलर मानेंगे, तो इसके साथ हम जो है वॉज लिखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है I, sorry, the teacher said to me what is your father, what is your father. तो यहाँ पे है the teacher asked me what, your गया मी के पास, मी का हो जाएगा माय, तो फादर, फादर is का क्या हो जाएगा, वॉज हो जाएगा, क्योंकि टेंस चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट जो सेंटेंस है, जो भी सेंटेंस आपको समझ में ना आए ना, क्योंकि कोई भी अगर पूरी सीरीज़ को शुरू से फॉलो कर रहा होगा तो उसको सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अगर कोई शुरू से फॉलो नहीं कर रहा होगा, सीधा इसी वीडियो को देख रहा होगा, तो उसको मैं ये सलाह दूंगा कि आप जो है शुरू से देखें इसको, ठीक है।
तो प्लेलिस्ट में जो है सारी चीज़ें हैं, शुरू से देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी, क्योंकि, क्योंकि मैं अभी इनको स्पीड से बना रहा हूँ, है ना, तो ये हो सकता है। कई ऐसे सेंटेंसेस हैं जिन पे टाइम लेने की ज़रूरत है, उन पे हम टाइम ले रहे हैं, नहीं तो हम स्पीड से बनाने की उनको कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो कोई देखता ही नहीं है, सबको फटाफट सॉल्यूशंस चाहिए ना। देखिए, my friend said to her, my friend asked her how, अब यहाँ पे यू है, यू गया हर के पास तो सी हो जाएगा, she how she old, are का क्या हो जाएगा वॉज, ठीक है, how she old was, है ना, how she was old, how she was old, ये चीज़ जो है हमारी रहेगी। नहीं, how old she was, <laughs> कहाँ पे है वो हमारा। <laughs> कई बार ऐसे ही कंफ्यूजन्स होते हैं। हम्म, क्या है how old, अब हो जाएगा सी वॉज। नेक्स्ट जो सेंटेंस है वो हमारा होगा I said to you what do you do, तो यहाँ पे होगा I asked you what, you गया यू के पास तो यू ही रहेगा, यू, उसके बाद हमारा क्या होगा do do, तो यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनेट है तो पास्ट इंडेफिनेट हो जाएगा, तो यहाँ पे होगा हमारा you did, ठीक है। डू जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, जब हम इसको इम्पेरेटिव में बनाएंगे तो सब्जेक्ट रहेगा, उसके बाद वर्ब का सेकंड फॉर्म रहेगा, do did done होता है। उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस है you said to her who are you, यहाँ पे कहेंगे हम you asked हर, उसके बाद है who, you गया हर के पास तो सी वॉज। नेक्स्ट है, सर एडजस्ट कीजिएगा इसको, एडजस्ट है, okay. She said what are you, तो यहाँ पे है, अ, सी आस्क्ड, ठीक है, आस्क्ड what, you गया ऑब्जेक्ट नहीं है तो यहाँ पे आई लिख सकते हैं, ही लिख सकते हैं, सी लिख सकते हैं, उसके बाद आर की जगह पे वॉज लिख देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से एक बार मैं लास्ट वाला सेंटेंस जो है कंफर्म कर लेता हूँ कि यही है या नहीं है। She said what are you, हाँ she said what are you, तो ठीक ही है। तो उसके बाद जो है हम अपनी नेक्स्ट जो स्लाइड है ना उस पे चलते हैं।
चलिए स्टार्ट करते हैं अपने नेक्स्ट एट सेंटेंसेस। आज हमने एट सेंटेंसेस लिए हैं, इसमें नाइन एक्चुअली, हाँ नाइन सेंटेंसेस और नेक्स्ट स्लाइड में भी नाइन ही सेंटेंसेस होंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने नेक्स्ट जो सेंटेंसेस हैं इनको स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट जो सेंटेंस है वो क्या है? तो फर्स्ट जो सेंटेंस है, he said who did this. अब यहाँ पे होगा ही आस्क्ड हु, अब यहाँ पे दिस का क्या हो जाएगा, दैट। डिड क्या है, सेकंड फॉर्म है, यहाँ पे डू डिड डन, तो यहाँ पे डिड जो है वर्ब का सेकंड फॉर्म है, ठीक है। तो उसके बाद जो है हमारा क्या होगा, डिड का क्या हो जाएगा, हैड डन, है ना, ठीक है, ये हो जाएगा। उसके बाद है she said to her what is your mother's name. यहाँ पे क्या हो जाएगा, शी आस्क्ड हर व्हाट, अब यहाँ पे योर मदर की जगह पे क्या हो जाएगा, हिज मदर, हर है ना, her mother, her mother, his mother नहीं होगा, हर मदर होगा। फिर उसके बाद जो है इज है ना, इज का क्या हो जाएगा, हर मदर्स नेम, यहाँ पे होगा मदर्स, एपोस्ट्रोफ एस आएगा, मदर्स नेम, उसके बाद हमारा हो जाएगा इज का वॉज, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है tenth, I asked her what class do you read in. तो यहाँ पे हो जाएगा आई आस्क्ड का आस्क्ड रहेगा, हर व्हाट के साथ इसको जोड़ देंगे। उसके बाद हमारा सब्जेक्ट है यू, यू गया हर के पास तो सी, ठीक है, सी। उसके बाद है डू, डू का क्या हो जाएगा, देखो व्हाट क्लास, व्हाट क्लास रहेगा, व्हाट क्लास सी। उसके बाद हमारा यू का सी बन गया। यहाँ पे डू रेड है तो इसका मतलब, अ, प्रेजेंट इंडेफिनेट है तो पास्ट इंडेफिनेट होगा, तो रेड का रेड ही रहता है इन, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस देखो, Mamta said to him who is your father. तो ममता आस्क्ड हिम हु, अब यहाँ पे सब्जेक्ट है योर, हिम के पास आया तो हिम के पास आया तो हिम ही रहेगा, his, his who, uh, his father Who his father is का क्या हो जाएगा, वॉज। ठीक है, तो इज़ को हम वॉज वर में चेंज करेंगे, इज एम आर को। नेक्स्ट जो सेंटेंस है काफ़ी लंबा है बट डरने की ज़रूरत नहीं है। The teachers, the teacher asked, the teacher said to you, ये हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है। उसके बाद what have you done for the coming examination, ये हमारा रिपोर्टेड स्पीच है। तो the teacher, the teacher asked you, ठीक है, व्हाट के साथ इसको जोड़ रहे हैं। उसके बाद यू है इसमें सब्जेक्ट, you आया हमारे यू के पास, तो यू जो है यू ही रहेगा। उसके बाद हैव डन है तो हैड डन हो जाएगा। What you had done for the coming examination, you का यू रहेगा, फॉर द कमिंग एग्जामिनेशन। ओके, एक बार पढ़ के बता दिया जाए। देखिए, the teacher said to you what have you done for the coming examination, ये रिपोर्टिंग वर्ब है। The teacher said to you, the teacher asked you, what के साथ इसको जोड़ दिया। यू हमारा सब्जेक्ट था <clears throat> रिपोर्टेड स्पीच का, उसको, अ, सेकंड पर्सन है तो हम जो है ऑब्जेक्ट के पास आएँगे, ऑब्जेक्ट you है तो यू ही रहेगा। उसके बाद हैड, हैव डन को हैड डन में चेंज कर देंगे, ठीक है। उसके बाद for the coming examination as it is रहेगा। नेक्स्ट जो सेंटेंस है थर्टींथ है, she said to her where do you live. She asked her where, you है हर के पास, हर जो है सी में चेंज हो जाएगा, सी। उसके बाद डू लीव है तो सी लीव्ड में चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट जो सेंटेंस है फोर्टीन्थ है, he said to me where is the station. तो he asked me, he asked me where के साथ इसको कनेक्ट कर दिया, the station was, the station was. Next जो सेंटेंस है वो कुछ इस तरीके से है। मैंने ये स्पेयर पेन रखा था तो इसको रख ही देते हैं, सही चल रहा है ये, कोई दिक्कत नहीं है। She asked, she said to me where are you come going, coming नहीं गोइंग। तो she asked She asked me where, you गया हमारे मी के पास, मी का आई हो सकता है, सी हो सकता है, ही भी हो सकता है, लेकिन शॉर्ट लेटर रहेंगे क्योंकि इससे क्लियर नहीं हो रहा है। सी सैड टू मी, उसके बाद यहाँ पे क्लियर नहीं हो रहा है, ना तो इस यू से क्लियर हो रहा है ना इस सी से, मी से क्लियर हो रहा है कि ये कौन है। तो आई, सी और ही में से कुछ भी लगा सकते हैं। उसके बाद आर गोइंग है तो वॉज गोइंग हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट सेंटेंस इस स्लाइड का सर चेक कर लीजिएगा कैमरे में सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बाद में बच्चे फिर मुझे बोलेंगे। लास्ट सेंटेंस है his father said to her, his father said to her, his father है, let me check, let me check, let me check, yes his father है। His father said to her why have you failed in the examination. Yes, father का तो फर्ज बनता है कहना, तो लिखेंगे his father asked her, why के साथ इसको हम जोड़ देंगे। उसके बाद क्या होगा, यू यहाँ पे हमारे रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट है, यू आया हर के पास। अब यहाँ पे हर से क्लियर हो रहा है कि ये लड़की है तो सी आ जाएगा, सी। उसके बाद have failed, have failed verb का थर्ड फॉर्म हैज हैव के साथ, तो उसको हम हैड फेल्ड में चेंज कर देंगे इन द एग्जामिनेशन। ये थोड़ा सा मैंने छोटा लिख दिया और लास्ट में आ जाएगा फुल स्टॉप, ठीक है। तो इस तरीके से हम जो है इन सेंटेंसेस को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद हमारे नाइन जो है सेंटेंसेस बचते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में जो है नेक्स्ट हमारे नाइन सेंटेंसेस को देखते हैं। चलिए लास्ट नाइन जो सेंटेंसेस हैं उनको क्लियर करते हैं बिना किसी देरी के। तो देखिए फर्स्ट जो सेंटेंस है हमारा यानी कि सेवनटीन्थ है, why are you telling a lie. यहाँ पे रिपोर्टिंग जो स्पीच है, रिपोर्टेड जो स्पीच है वो हमारा पहले है और बाद में हमारा रिपोर्टेड जो है वर्ब है, रिपोर्टिंग वर्ब है, तो हमारा उसको हम आगे लेके आएंगे। The teacher, the teacher asked Arvind, है ना, सैड टू अरविंद आएगा ना, said the teacher to Arvind, तो the teacher said Arvind, asked Arvind, the teacher asked Arvind, Arvind है ये, ठीक है। अब यहाँ पे वाई है तो वाई के साथ हम जो है इसको जोड़ देते हैं वाई। अब देखिए यू है, यू गया हमारा अरविंद के पास, तो अरविंद है हमारा ही। अब टेंस है आर, है ना, आर टेलिंग, तो वॉज टेलिंग, वॉज टेलिंग, ठीक है। आ लाई ऑब्जेक्ट है तो आ लाई, क्लियर है। नेक्स्ट सेंटेंस, अब तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ रहे होंगे ना कि हम किस तरीके से कर रहे हैं। सेम उसी तरीके का सेकंड सेंटेंस है, रिपोर्टेड स्पीच आगे है, रिपोर्टिंग वर्ब पीछे है। What are you doing here said the policeman to me. The policeman asked me what, उसके बाद यू है, यू गया मी के पास, मी का हो जाएगा आई, आई। उसके बाद आर डूइंग, तो हमारा हो जाएगा was doing, was doing. Here का हो जाएगा there. नेक्स्ट सेंटेंस है नाइनटीन्थ है, I said to him why are you crying. यहाँ पे होगा I asked him why, you है, हिम के पास गया तो ही आ जाएगा, आर क्राइंग है तो वॉज क्राइंग हो जाएगा, ठीक है, बस आगे है ही नहीं कुछ। नेक्स्ट है twentieth, he said to me what did you eat. अब हो जाएगा he asked me what, you गया हमारा मी के पास, मी से पता नहीं चल रहा है, आई भी लिख सकते हैं, सी भी लिख सकते हैं, ही भी लिख सकते हैं। उसके बाद डिड ईट है, डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, यानी कि पास्ट जो है इंडेफिनेट है, तो हैड, अ, ईटन, ठीक है, हैड ईटन, क्योंकि did verb की फर्स्ट फॉर्म है तो हैड ईटन जो है यहाँ पे होगा। नेक्स्ट जो सेंटेंस है ट्वेंटी फर्स्ट है, she said when will you return. तो सी आस्क्ड when, you गया, ऑब्जेक्ट ही नहीं है तो आई भी हो सकता है, सी भी हो सकता है और ही भी हो सकता है, किसी को भी पूछ सकती है वो। उसके बाद, अ, will return है, ठीक है, तो वुड रिटर्न होगा, वुड रिटर्न। नेक्स्ट सेंटेंस है twenty second, she said to me why did you insult my sister. तो she asked me, she asked me why, you गया मी के पास तो मी का आई है, ठीक है, आई से क्लियर नहीं हो रहा है कि ये कौन है, ठीक है ना, यू से हो रहा, तो हम यहाँ पे सी भी लिख सकते हैं, ही भी लिख सकते हैं। उसके बाद did insult है तो हमारा वही पास्ट में जाएगा, तो <clears throat> हैड इंसल्टेड, ठीक है, डिड इंसल्ट है तो हैड इंसल्टेड। और उसके बाद जो है हमारा क्या है, माय सिस्टर, सी ने कहा है ना माय सिस्टर, तो हर सिस्टर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा ट्वेंटी थर्ड, तो वो है the teacher said to the student why are you absent yesterday. तो the teacher, the teacher asked the student, the student why, you है सब्जेक्ट यहाँ पे स्टूडेंट के लिए, तो ही शी भी हो सकता है, ही और शी, क्योंकि स्टूडेंट से हम डिफाइन नहीं कर सकते जेंडर क्या है, लड़का है या लड़की है, है ना, बच्चा है या बच्ची है, तो ही और शी दोनों रख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद सब्जेक्ट हो गया, आर एब्सेंट है, आर का वॉज हो जाएगा, was absent the day before, ठीक है, बस इतना ही काफ़ी है। उसके बाद नेक्स्ट है सेकंड लास्ट, लास्ट जो सेंटेंस है twenty fourth, he said to me what do you want. अब यहाँ पे हो जाएगा he asked me what, you आ गया मी के पास, मी से क्लियर नहीं हो रहा है तो आई, ही और शी हम लिख सकते हैं। उसके बाद do want है तो हम वांटेड लिख देंगे। नेक्स्ट जो सेंटेंस है वो क्या है, वो है लास्ट सेंटेंस है Manisha said to me why do you look so sad and gloomy today. Gloomy का मतलब उदास या परेशान होता है, तो हम लिखेंगे मनीषा आस्क्ड मी वाई। उसके बाद यू है सब्जेक्ट हम हमारा यहाँ पे ये गया मी के पास, इससे क्लियर नहीं हो रहा है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, आई, सी या फिर ही भी लिख लेंगे। उसके बाद हमारा क्या है, डू के साथ लुक है, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनेट है तो पास्ट इंडेफिनेट में कर देंगे लुक्ड, ठीक है। So sad, so sad and gloomy, gloomy today का क्या होता है वो आप मुझे यहाँ पे कमेंट में लिख के बताएंगे, और कमेंट में लिख के बताएंगे तभी ये हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। और इसी तरीके से ये हमारा जो है part W H questions, W H questions question number two में वन टू ट्वेंटी फाइव सेंटेंस के लिए पार्ट नंबर वन जो है हमारा कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट जो पार्ट होगा इसी के लिए डब्ल्यू एच क्वेश्चंस के लिए और क्वेश्चन नंबर टू के लिए पार्ट नंबर सेकंड में ट्वेंटी सिक्स टू फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर थ्री पे मूव कर जाएंगे और धीरे धीरे इसी तरीके से ये कारवां चलता रहेगा। ठीक है, स्लाइड, अ, स्लाइड क्या, हाँ स्लाइड में कह सकते हैं आप उसको, स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियोस भी आपको जिस तरीके से भी, जिस भी तरीके से पॉसिबल हो पा रहा है उसी तरीके से हम अपना पूरा दम लगा के जो है काम कर रहे हैं, जिस भी तरीके से किया जा सकता है। आप जो है अपना दम लगा दीजिए। सब्सक्राइबर्स जो है लेके आने हैं, दोस्तों से शेयर करवा दो, सब्सक्राइब करवा दो, वॉच टाइम बनाओ अपना। ठीक है, तो हम अपना काम करते रहेंगे, आप भी अपना काम करते रहिए। Thank you, thank you so much.